नमस्कार, भारत के बाल बलिदानियों की इस गौरव गाथा में आपका फिर से स्वागत है। आज की कहानी उत्तर प्रदेश के देवरिया के हथियागढ़ की है। यहाँ के तेरह साल के बच्चे रामचंद्र और उसके छह अन्य साथियों की एक गौरव गाथा है। ये संभवतः भारतीय स्वतंत्र समय, समर की एक ऐसी कहानी है, जिसमें एक अंग्रेज़ जज ने एक छोटे से बालक पर गोली चलाने का आदेश दे दिया था, जिसकी ना कोई अपील हुई, ना कोई शिकायत हुई और ना ही उस पर सुनवाई हुई। सीधे गोली मारने का यह आदेश हुआ था। तो रामचंद्र की कहानी को सुनते हैं। तेरह साल का ये बच्चा अपनी कक्षा में बैठा था और उस बात है 1942 की जब भारत छोड़ो आंदोलन बहुत प्रखरता के साथ आगे बढ़ रहा था। ये बच्चा अपने छात्र साथियों से कह रहा था कि देश के बहुत सारे नायक और बहुत सारे बड़े नेता अब जेलों में हैं। ऐसे में हमारी बारी आती है कि इस आंदोलन को आगे बढ़ाएँ। तो उन सहसा बच्चों का स्वाभाविक प्रतिक्रिया होती है कि वहाँ गोली चलती है, भय का वातावरण होता है, मरने से सब डरते हैं। तो ऐसे में हम कैसे जो है कुछ भी कर सकते हैं। रामचंद्र का कहना था कि जिस तरह पूरे देश में हो रहा है, सब लोगों को आगे आना होगा। सरकारी कचहरी, कोर्ट, बिल्डिंग, थाने, सब पर हमको जो है झंडा फहराना होगा और ये बताना होगा कि अब ये देश पूरा का पूरा इस आंदोलन में साथ में आ गया है। रामचंद्र का इतना कहना था कि ज़्यादातर बच्चे वहाँ से खिसक लिए। सिर्फ़ छह बच्चे उसके साथ इस काम के लिए तैयार हुए। और तैयार हुए तो उन छह और रामचंद्र सात ने एक योजना बनाई कि कचहरी जो अदालत थी, उस पर देवरिया की अदालत पर झंडा फहराना है तिरंगा। मगर इसके पहले उन्होंने एक जागृति अभियान भी चलाया और कुछ किसानों को भी इस आंदोलन के लिए अपने साथ तैयार कर लिया। जो तय समय किया था, उसके हिसाब से सातों के सातों बच्चे खेलते कूदते नाटक करते हुए ऊपर चढ़ गए अदालत पे और यूनियन जैक को उतार कर फेंक कर उसकी जगह भारतीय तिरंगे को लहरा दिया। मगर सिर्फ़ इस तरह चोरी छिपे जो है झंडा फहराने भर का मकसद उनका नहीं था। ये उन अंग्रेज़ों के कानों में एक शीशा पिघलना भी था, ये बताना भी था कि हम जो करके जा रहे हैं वो हम ही ने किया है। इंकलाब के नारे लगाए, भारत माता की जय बोली, वंदे मातरम कही। ये चीज़ें अंग्रेज़ों के लिए बड़ी तकलीफ़ थी। मगर बच्चे थे, बाल मन और स्वभाव के साथ अंग्रेज़ों के आने से पहले वहाँ से रफू चक्कर हो गए और पास में एक जो समारोह चल रहा था उसमें जाकर छुप गए। इसके बाद अंग्रेज़ और खींचे तो पूरे समारोह के लोगों को पिटाई शुरू करने लगे। इसके बाद तो रामचंद्र का साहस और उग्र होकर सामने आया। बोले, क्या निर्दोष और निहत्थे लोगों को मार रहे? मैंने झंडा फहराया है, मुझसे बात करो। क्योंकि झंडा फहराने का काम तो रामचंद्र ने ही किया था। मजिस्ट्रेट साथ में था। उसने कहा, तुम बच्चों ने फहराया है। जैसे ही बोला हाँ मैंने ही फहराया है और ये काम मैंने ही किया है। तो इसके बाद अंग्रेज़ मजिस्ट्रेट ने कुछ नहीं सोचा और सीधे एक सिपाही को गोली मारने का आदेश दे दिया।
गोली सीधे रामचंद्र के सीने में लगी। बताते हैं कि उसकी अर्थी में उस समय हज़ारों लाखों लोग एक साथ हुए थे और उस इलाके में एक बहुत बड़ा मूवमेंट उसके बाद अंग्रेज़ों के खिलाफ इसकी शहादत ने शुरू कर दिया था। तो ऐसे बाल बलिदानियों को आज भारत और उनके राष्ट्र के लिए किए गए कामों को कृतज्ञ होकर नमन करता है, उनको बहुत बहुत अभिनंदन पेश करता है। कल फिर किसी बाल बलिदानी के और उसके शौर्य की कहानी के साथ आपके साथ होऊँगा। तब तक के लिए नमस्कार।